STOCK TRADING 360 में गाइस आपका स्वागत करता हूँ और एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ में। एक मेरा पर्सनल सजेशन है गाइस कि काफ़ी ज़्यादा लोग जो हैं रिटेल इन्वेस्टर्स जो हैं काफ़ी ज़्यादा डरे हुए हैं कि मार्केट जिस तरह से रिसेशन के डर से और इन्फ्लेशन के जो डेटा निकल कर आया यूएस के अंदर, तो काफ़ी मार्केट गिर, मार्केट जो है अभी कल भी गिर सकता है, मंडे के दिन भी गिर सकता है, गैप डाउन के साथ में आपको दिखाई देता, दिखाई देगा। और एफ आई आई की भी सेलिंग अभी दो से तीन दिन से अभी बरकरार है। तो अगर इसी तरह से एफ आई आई की सेलिंग अगर बढ़ती हुई रहेगी गाइस तो मार्केट में आप, आपको अच्छी प्रॉफिट बुकिंग दिखाई दे सकती है। हालाँकि ये जो सिचुएशन है ये टेम्प्रेरी है गाइस। तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा लोगों के जो क्वेश्चन है कि किस, कौन सा स्टॉक हम लोगों को बाय करना चाहिए गाइस, तो यहाँ पर ज़्यादा कुछ नहीं है मेरे पास शेयर करने के लिए गाइस। अडानी के ही स्टॉक्स मैं बोलूँगा क्योंकि अडानी जी के जो नए एक्विजिशंस हैं, नए प्रोजेक्ट्स हैं, नए, जो ये काफ़ी ज़्यादा जो अभी नए नए प्रोजेक्ट पर एक्सपेंशन कर रहे हैं, नए नए एक्विजिशन कर रहे हैं। और अभी जैसे कि फोर्ब्स की भी नई जो डेटा निकल कर आया था फोर्ब्स का कि सेकंड रिचेस्ट पर्सन बन चुके थे ये कुछ घंटों के लिए। तो अडानी जी ही काफ़ी ज़्यादा चर्चों, चर्चा में है गाइस। तो अडानी के स्टॉक्स आपको गिरते हुए नहीं दिखाई देंगे, उस लेवल पर आपको करेक्शन नहीं दिखाई देगा जिस लेवल, जिस तरह का करेक्शन आप, आपको बाकी स्टॉक्स में दिखाई देगा। सो, मैं कह सकता हूँ guys to be very confident on Adani stocks. और अडानी पावर को छोड़कर, अडानी पावर एक, एक अच्छा स्टॉक है बट अभी बीई कैटेगरी में है गाइस, तो उस स्टॉक को आप अवॉइड कर सकते हैं। बाकी Adani Wilmar, Adani Enterprises, Adani Transmission and Adani Total Gas, ये चार स्टॉक्स आप बाय कर सकते हैं गाइस और आपको इसमें बड़ी तेज़ी दिखाई दे सकती है। स्पेशली अडानी पावर के लिए भी गुड न्यूज़ है गाइस, बट गुड न्यूज़ ये है कि अडानी, अडानी पावर जो है उसने वहाँ पर विड्रॉ कर दिया अपना उस डिसीजन को। डीलिस्टिंग का एक एक प्रपोजल आया था उनके पास अभी एक साल पहले कि अडानी पावर को जो डिलिस्ट कर दिया जाएगा N S E and B S E के एक्सचेंज से। तो अभी जो है उस डिसीजन को कंपनी ने विड्रॉ कर दिया है। तो एक पॉजिटिव न्यूज़ है गाइस, बट आपको कुछ एक बड़ा अच्छा मूवमेंट उस स्टॉक में नहीं दिखाई देगा अडानी पावर में, क्योंकि वो बी सेगमेंट में है तो एक बड़ी तेज़ी उसमें नहीं दिखाई दे सकती। जैसे ही वो उस सेगमेंट से बाहर निकलेगा तो एक बड़ी तेज़ी आपको दिखाई दे सकती है। बट अभी जो है मेरे पास सिर्फ चार रिकमेंडेशन है गाइस, जिसमें फर्स्ट नंबर पर मैं आपको दूँगा, रिकमेंड करूँगा Adani Wilmar, second is Adani Enterprises and third is Adani Port, Adani Transmission and आप अडानी टोटल गैस भी आप इस, आप किसको वॉच लिस्ट में रख सकते हैं। तो ये जो अडानी, अडानी पावर को छोड़ के जो अडानी जी के बाकी जो स्टॉक्स हैं आप उनमें बाय कर सकते हैं। और आपको अगर इस गिरते हुए मार्केट में आपको पाँच दस परसेंट का भी प्रॉफिट होता है अगर इस एक महीने के अंदर, तो गाइस ये आप लोगों के लिए एक बच-, अच्छा एक, एक अच्छा, एक अच्छी डील होगी आप लोगों के लिए एक प्रॉफिट अर्न करने के लिए। सो मेरे एंड से बाय कॉल है अडानी जी के सारे स्टॉक्स में।
और अगर अडानी जी की, अडानी जो है, अडानी जी जो है, अगर सेकंड नंबर पर आते हैं इस रिचेस्ट की लिस्ट में या फ़र्स्ट नंबर पर आते हैं, ऐसा भी पॉसिबल हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, तो आपको इनके सारे स्टॉक्स भागते हुए नजर आएंगे। बट अभी अडानी पावर को अवॉइड करिए, काफ़ी अच्छा स्टॉक्स है, अंडर वैल्यूड स्टॉक ही बोलूँगा मैं उसको, जिस तरह से परफॉर्म कर रहा है। बट अडानी पावर का जो स्टॉक है गाइस, वो अभी बी सेगमेंट में है, तो एक बड़ी तेज़ी उसमें नहीं दिखाई देगी आपको, जिस तरह की तेज़ी आपको बाकी के स्टॉक्स में दिखाई देगी। सो आप बा, बाकी स्टॉक्स को बाय कर सकते हैं, अडानी विल्मर को अपनी प्रायोरिटी पे रखिए और जैसे ही ये बी के सेगमेंट से बाहर निकलेगा अडानी पावर का स्टॉक्स, आपको आ, जल्दी आपको हज़ार के लेवल पर भी जाते हुए दिखाई देगा अडानी पावर का स्टॉक। और बाकी डिपेंड करता है क्यू टू के रिजल्ट्स पे। अब जैसा कि अक्टूबर जैसे स्टार्ट होगा, अक्टूबर मंथ, तो बाकी सारी कंपनीज़ के भी रिजल्ट्स आने स्टार्ट हो जाएंगे। तो गाइज इस कह सकता हूँ कि मैं अभी एक बड़ी तेज़ी तो इस मार्केट में नहीं दिखाई दे सकती, at least for temporary basis. बाकी आप अपनी खुद की भी एनालिसिस कर सकते हैं। बाकी अडानी जी के स्टॉक्स से बेहतर बाय डिसीजन आई थिंक किसी और स्टॉक्स के लिए तो मैं नहीं दूंगा फ़िलहाल। और बाकी जो मैंने जो आपको कॉल्स दी हैं अभी अभी नहीं, अपनी अभी रिसेंट की अभी आ, कुछ देर पहले जो मैंने वीडियोस बनाई थी आपको, एल जी इक्विपमेंट्स हो गया, जी एच सी एल हो गया और सुनील हेल्थ केयर हो गया, डेल्टा कॉर्प हो गया, ये स्टॉक्स काफ़ी अच्छे हैं, बल्क डील्स हुई हैं, तो एफ I I interested हैं उस स्टॉक्स में, तो आप उनमें भी बाय कर सकते हैं। बाकी अडानी जी के जो स्टॉक्स हैं वो आप ब्लाइंडली बाय कर सकते हैं मेरे हिसाब से, क्योंकि बड़ा करेक्शन या बड़ा फॉल उनमें नहीं दिखाई देगा आपको। पाँच से दस परसेंट का प्रॉफिट या दस परसेंट से पंद्रह परसेंट का प्रॉफिट आपको मिनिमम एक इस एक महीने के अंदर आपको दिखाई दे जाएगा। इसके अलावा जैसे ही क्यू टू के रिजल्ट्स आएंगे कंपनीज़ के, तो आप उसके अकॉर्डिंग उन रिजल्ट्स के बेसिस पर आप उन बाकी के स्टॉक्स में आप एंट्री ले सकते हैं। बाकी अडानी जी के स्टॉक्स जो हैं वो अभी बाय कॉल हैं सारे के सारे, सिर्फ अडानी पावर को छोड़ के। तो thank you so much guys for listening to this message and बाकी आप अपनी खुद की भी एनालिसिस कर सकते हैं। Thank you so much guys and all the best.